ptet पंजीकरण शुरू हो चुका है दोस्तों, पाँच जुलाई तक जमा करा सकेंगे रजिस्ट्रेशन शुल्क। काउंसलिंग में नंबर न आने या कॉलेज न मिलने पर रिफंड होगी रजिस्ट्रेशन फीस। प्रदेश के राज्य वित्त पोषित शिक्षक प्रशिक्षण महाविद्यालयों में सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस में दो वर्षीय बीएड और चार वर्षीय इंटीग्रेटेड बीए बीएड और बीएससी बीएड में प्रवेश के लिए पंजीकरण की प्रक्रिया रविवार से शुरू हो चुकी है दोस्तों। दो वर्षीय बीएड और चार वर्षीय इंटीग्रेटेड बीए बीएड और बीएससी बीएड के लिए पंजीकरण शुरू हो चुका है। राजकीय विज्ञान कॉलेज के प्रोफेसर रणवीर सिंह ने बताया है दोस्तों कि पंजीकरण और काउंसलिंग का कैलेंडर गोविंद गुरु जनजातीय विश्वविद्यालय की ओर से जारी कर दिया गया है। अभ्यर्थियों को पाँच जुलाई तक काउंसलिंग के लिए पाँच हज़ार रुपये रजिस्ट्रेशन शुल्क ऑनलाइन जमा करवाना होगा। फीस पाँच हज़ार रुपये है जो ऑनलाइन जमा करवानी होगी। इसके बाद एक जून से आठ जुलाई तक अभ्यर्थी महाविद्यालय हेतु ऑनलाइन आवेदन भर सकेंगे। काउंसलिंग में नंबर न आने पर कॉलेज अलॉट नहीं होने की स्थिति में रजिस्ट्रेशन शुल्क अभ्यर्थी को रिफंड कर दिया जाएगा। यदि विद्यार्थी का कोई कॉलेज अलॉट नहीं होता है या नंबर नहीं आता है तो उसमें विद्यार्थी को पैसे वापस कर दिए जाएंगे। कॉलेज अलॉट होने के बाद अभ्यर्थी को बाईस हज़ार रुपये शिक्षण शुल्क जमा करवाकर कॉलेज में रिपोर्टिंग देनी होगी। यदि किसी अभ्यर्थी को कॉलेज अलॉट हो जाता है तो बाईस हज़ार रुपये के साथ कॉलेज में उपस्थित होना ज़रूरी है। बाईस हज़ार रुपये फीस भरेंगे। राज्य समन्वयक डॉक्टर मनोज पंड्या ने बताया है कि निर्धारित तिथि में पाँच हज़ार रुपये जमा कराकर पंजीयन कराना अनिवार्य कर दिया है। निर्धारित तिथि में संकाय, विषय, वर्ग और प्राप्त अंक अनुसार कॉलेज चॉइस भरना होगा। ऑनलाइन काउंसलिंग हेतु रजिस्ट्रेशन करवाकर रजिस्ट्रेशन शुल्क पाँच हज़ार रुपये शुल्क जमा करवाने की तिथि पच्चीस जून से पाँच जुलाई है। पाँच हज़ार रुपये शुल्क जमा कराने की तिथि पच्चीस जून से पाँच जुलाई रखी गई है। महाविद्यालय चयन हेतु ऑनलाइन विकल्प भरना दोस्तों एक से आठ जुलाई की तिथि दी गई है। एक जुलाई से आठ जुलाई तक महाविद्यालय का चयन कर सकते हैं। प्रथम काउंसलिंग पश्चात आवंटित महाविद्यालय की सूचना ग्यारह जुलाई को दी जाएगी। प्रशिक्षण शुल्क बाईस हज़ार रुपये जमा करवाना है, जो कि ग्यारह जुलाई से पंद्रह जुलाई तक है। पहली काउंसलिंग ग्यारह जुलाई से शुरू होगी।
और 11 से 15 तक ही फीस भरनी होगी बाईस हज़ार रुपये। प्रथम काउंसलिंग पश्चात आवंटित महाविद्यालय में रिपोर्टिंग देनी होगी दोस्तों 11 जुलाई से 17 जुलाई के बीच में। 11 जुलाई से 17 जुलाई के बीच में कॉलेज में रिपोर्ट, रिपोर्टिंग करनी होगी। अपवर्ड मूवमेंट हेतु ऑनलाइन आवेदन 13 जुलाई से 18 जुलाई है। अपवर्ड मूवमेंट के पश्चात महाविद्यालय आवंटन एवं गैर आवंटित विद्यार्थियों को महाविद्यालय आवंटन की सूचना 24 जुलाई को दी जाएगी। अपवर्ड मूवमेंट पश्चात आवंटित महाविद्यालय में रिपोर्टिंग 25 जुलाई से 30 जुलाई की तिथि रखी गई है।